Hey guys, a very very good afternoon. कैसे हैं सभी लोग एंड क्या आप सबको मेरी आवाज आ रही है? जल्दी से बताइए। Am I live and am I audible? आ जाओ। A very very good afternoon. Okay, तो सबसे पहली बात, जो लोग मुझे नहीं जानते उनको बता दूं कि I am Mohnish Vora, I am a chartered accountant and मैं आपको ca foundation लेवल पे Economics एंड BCK का सब्जेक्ट पढ़ाता हूं, राइट। एंड दोस्तों अभी हम कर रहे हैं BCK का चैप्टर नंबर 3 हमारे इस YouTube के क्लासेस uh, में। एंड uh, मैंने जो है ऑलरेडी इंडियन कंपनीज आपको पढ़ा दी है एंड अभी ग्लोबल कंपनीज हम आपको पढ़ा रहे हैं bck chapter 3 में। उसका एक लेक्चर हो चुका है। इसकी प्लेलिस्ट जो है आपको ऑलरेडी इस YouTube चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके आपको मिल जाएगी, राइट। एंड आगे बढ़ते हैं। आ, अभी जो है ca foundation दिसंबर 23 वाले बच्चों के लिए हमारा जो है मंजिल बैच ये स्टार्ट हो चुका है। ये एक डिटेल्ड बैच होता है, एक कंप्लीट बैच होता है ca foundation के प्रिपरेशन के लिए। इसमें जो है आपको चारों subjects accounts, law, maths and economics BC के चारों सब्जेक्ट्स आपको एकदम डिटेल में आपको करवाए जाते हैं। ये इसका शेड्यूल है। सो, आपके जो भी फ्रेंड्स होंगे जो दिसंबर 23 में एग्जाम देने वाले होंगे ca foundation का, उनको जरूर बोले कि इस बैच को ज्वाइन करें। एंड MVSIR कोड आप यूज कर सकते हैं subscription लेते वक्त, राइट। अगर आपको मेरी क्लासेस अच्छी लगती है तो जरूर आप MVSIR कोड को यूज करें, जिससे जो भी डिस्काउंट्स है, जो भी ऑफर्स हैं आपको मिल जाएंगे subscription लेते वक्त। सो लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है हमारे uh, मंजिल बैच जो दिसंबर 23 वाले बच्चों के लिए है। चलिए आइए अब बात करते हैं bck chapter नंबर 3 की हम बात करते हैं। आइए जल्दी से। ओके, तो सबसे पहली बात, सबसे पहली बात हमने जो है इसमें आपको कल, हमने जो है कल आपको इसमें आ, ये करवा दिया था इनकॉर्पोरेशन ईयर और हेडक्वार्टर का आपको मैंने आ, जो है आ, इसका ट्रिक बता दिया था। एक बार क्विकली एक बार रिवाइज करेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे, जल्दी देखेंगे। आइए तो यहाँ पे जल्दी से देखेंगे, आ जाओ। ओके, तो सबसे पहली बात 18, हम इनकॉर्पोरेशन ईयर की बात कर रहे हैं ग्लोबल कंपनीज की, राइट। सो देखेंगे जल्दी से 1800s में तीन ग्लोबल कंपनीज आई थी, American Express, Nestle, Goldman. American Express आई थी 1850 में, नेस्ले 1866 एंड गोल्डमैन 1869। Then 1900s में एक ही आई थी ग्लोबल कंपनी हमारी आईटीसी, कहाँ थी? इंडिया में। यहाँ क्या है? आईबीएम है, हाँ आईबीएम 1911। Then 1930s में एक ही ग्लोबल कंपनी आई थी एचपी, है ना, एचपी जो लैपटॉप की है, 1939। Then 1960s में दो कंपनी आई थी, एक के बाद एक, दन दनादन दन। सो 1960s में दो आई थी, Intel and Walmart. Intel 1968, Walmart 1969। Then 1970s में दो आर्क राइवल्स, एक दूसरे के बहुत बड़े कॉम्पिटिटर्स दो companies Microsoft and Apple, 1975 Microsoft, 1977 Apple. 1990s में एक ही कंपनी आई थी अमेजॉन, इंटरनेट बेस्ड कंपनी है इसलिए लेट आई थी 1994 में। एंड then Amazon का इंडियन सब्सिडरी कब स्टार्ट हुआ? 2000 में, 2000 वाले डेकेड में। क्या बताइए, अमेजॉन इंडिया आया 2012-13 में, राइट। ये बातें हमने आपको बता दी थी। I hope कि आपको अब तक तो ये याद वैसे भी हो ही गया होगा, कोई बड़ी बात नहीं है। देन उसके बाद कहां पे हमको सांस लेने में दिक्कत होती है? वॉलमार्ट, अरकनसास यूएस है हेडक्वार्टर किसका बताइए? वॉलमार्ट का। देन नेस्ले जो है वो स्विस चॉकलेट बनाने के लिए फेमस है, वे भी स्विट्जरलैंड में क्या है, नेस्ले का हेडक्वार्टर है। उसके बाद आता है वॉशिंगटन। सो डब्ल्यू को उल्टा किया तो मिलता है एम, डब्ल्यू को उल्टा किया तो मिलता है एम। सो वॉशिंगटन का, वॉशिंगटन में हेडक्वार्टर है माइक्रोसॉफ्ट का। देन अमेजॉन वाले ने बोला कि भैया जहां पे अमेजॉन का हेडक्वार्टर है वहीं पे हम भी हमारे कंपनी का हेडक्वार्टर लाएंगे ताकि हमें टेक्निकल टैलेंट मिल सके। उसके बाद हमने जो है आईजी भैया को पूछा है ना, <laughs> ए आई जी है ना, American Express, IBM and Goldman है ना, कि क्या न्यूयॉर्क चलोगे क्या? तो ए आई जी न्यूयॉर्क चलोगे हमारे साथ ऐसा। So American Express, IBM, Goldman कहाँ पे है हेडक्वार्टर बताइए? न्यूयॉर्क में है। आगे फिर कैलिफोर्निया में लैपटॉप बनाने से रिलेटेड कंपनी से सारी की सारी बताइए, एचपी, इंटेल, एप्पल है ना, लैपटॉप बनाने से रिलेटेड कंपनीज कैलिफोर्निया में उसका हेडक्वार्टर है, ऐसा याद रखने के लिए बताया था, HP, Intel, Apple. And Amazon India का जो सब्सिडरी वो कहाँ है, उसका हेडक्वार्टर कहाँ है? अमेजॉन इंडिया का हैदराबाद में है। ठीक है, चलो आगे नेक्स्ट, अगली बात, अगली बात मई 24 के लिए अभी कोई इंफॉर्मेशन नहीं है। ठीक है, चलो आगे बढ़ेंगे, अगली बात। चलो नेक्स्ट बात जो है हमें जो करनी है वो है, हमने अमेरिकन एक्सप्रेस की बातें कल कर ली थी, अब हम वापस नहीं कर रहे हैं, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट। अब बात आती है नेस्ले की, ठीक है ना, नेस्ले। तो नेस्ले जो है, नेस्ले जो है इनका इनकॉर्पोरेशन ईयर है इस कंपनी का 1866। स्विस चॉकलेट बनाने के लिए फेमस, ऐसा याद रखने को बोला है। वेवी स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। इनके चेयरमैन का नाम है पॉल बल्क। इसके लिए मैंने एक ट्रिक बनाई है कि हमें जो है ना चॉकलेट बल्क में खाना पसंद है, ज्यादा क्वांटिटी में खाना पसंद है चॉकलेट। तो पॉल बल्क किसके हैं चेयरमैन बताओ? नेस्ले के। तो ऐसे याद रखेंगे Bulk. Then Ulf, Ulf Mark Schneider है CEO and Francis, Francis Xavier Roger ये क्या है, सीएफओ है। सर ये नाम याद नहीं रहा चलेगा? चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, पर चेयरमैन का नाम तो भी याद रखे कम से कम, ठीक है। बोलते हैं नेस्ले एक स्विस, मतलब स्विट्जरलैंड से बिलोंग करते हैं, इसे स्विस ट्रांसनेशनल मतलब मल्टीनेशनल, सिर्फ अपने सिर्फ स्विट्जरलैंड में इसके प्रोडक्ट्स मिलते हैं नहीं, हमारे कंट्री में भी मिलते हैं। मल्टीनेशनल कंपनी है जिसे ट्रांसनेशनल बोलते हैं। It is a transnational food and drink company. Okay, ये वर्ल्ड की largest food nutrition health and wellness company है, ये एमसीक्यू आ सकता है।
ये एमसीक्यू आ सकता है कि दुनिया की सबसे बड़ी, दुनिया के सबसे बड़ी food nutrition health and wellness company कौन सी है? नेस्ले है। ओके, आगे इसका स्लोगन है बेटा गुड फूड गुड लाइफ। मैंने बताया था कि जब भी मैगी की एड आती है, किटकैट की एड आती है, तो क्या होता है, एड के एंड में, एड के एड के एंड में जो नीचे लिख के आते हैं ना सर, है ना, बोलते हैं भाई ऐसे गुड फूड गुड लाइफ ऐसा, ठीक है ना। आगे अगला देखिए नेक्स्ट क्या है, बोलते हैं Nestle was founded as an Anglo Swiss condensed milk company by Swiss confectioner Henri Nestle. तो ये क्या है बताइए, ये जब चालू हुई थी ना तब इसका नाम था Anglo Swiss condensed milk company. अरे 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 भाई साहब, है ना। और बाय स्विस कन्फेक्शनर, कन्फेक्शनर मतलब जो सारी डेयरी के आइटम्स बनाता है वो, उनका नाम था हेनरी नेस्ले। तो हेनरी नेस्ले कौन है? ये फाउंडर है नेस्ले के, ठीक है ना। तो 1866 में ये इन्होंने बनाई थी कंपनी। तो जनरली आप देखेंगे कि जो भी हमारे ग्लोबल कंपनीज के फाउंडर्स है ना, उनके सरनेम के ऊपर ही कंपनी का नाम रख देते हैं। तो कल जाके अगर मैं भी कोई कंपनी चालू करूं तो उसका नाम हो जाएगा वोरा। कंपनी कहाँ है? वो रहा, वो रहे। <laughs> बताओ, ऐसी बातें हैं। आओ देखो इधर देखिए जल्दी से, फाउंडर ये देखिए, है ना, कंपनी का फाउंडर कौन है? वो रहा, ठीक है ना। चलो आइए इधर, तो यहाँ पे देखिए, इधर देखो नेस्ले का फाउंडर देखो कौन है, हेनरी नेस्ले। बताओ सरनेम, सरनेम पे नाम रख दिया भाई कंपनी का। आगे देखो नेक्स्ट, फिर बोलते हैं गोल्डमैन सैक्स, ये भी क्या है बताओ, ये भी सरनेम है, मार्कस गोल्डमैन सैमुअल सैक्स। अब आपको बताओ ये जो है ना, ये ससुर जी है और ये इसके दामाद थे, समझ पा रहे हो। तो स, ये सैमुअल सैक ने क्या किया, अपने ससुर जी के साथ मिलके चालू किया था गोल्डमैन, ठीक है, इसकी बात करेंगे बाद में। फिर उसके बाद एचपी, एचपी क्या है, सरनेम है। एचपी क्या है, सरनेम है। देखो ह्यूलेट पकार्ड, ह्यूलेट पकार्ड सरनेम है, ठीक है। हाँ, इंटेल में नहीं है सरनेम, उसके बाद वॉलमार्ट में सरनेम नहीं है, एक मिनट रुको, हाँ उसके बाद नेक्स्ट, नेक्स्ट जो है बस सरनेम वाले इतने ही थे, फिर भी है काफी है ना। फिर इंटेल का कौन है, इंटेल का है Robert Noyce and Gordon Murray, हम इसकी बात करेंगे बाद में जब इंटेल की बात करेंगे। वॉलमार्ट, तो वॉलमार्ट का देखो Walton, Walmart, Walton, Walmart, Sam Walton, ठीक है। अच्छा, आपके बुक में इंस्टीट्यूट ने एमसीक्यू पूछते वक्त गलती से, इंस्टीट्यूट ने एमसीक्यू पूछते वक्त गलती से क्या कर दिया है ना, यहां पे वॉटसन लिख दिया है, सैम वॉटसन कर दिया है, है ना। तो ऐसी हरकतें करते रहता है इंस्टीट्यूट, क्या करेंगे, उनको माफ करेंगे, कोई बात नहीं। ये वॉल्टन है, वॉटसन नहीं है, ठीक है। एमसीक्यू में गड़बड़ की। नेक्स्ट, माइक्रोसॉफ्ट का फाउंडर कौन है? Paul Allen and Bill Gates, है ना। तो अब हम सबको पता है कि बिल गेट्स फाउंडर है माइक्रोसॉफ्ट के, लेकिन इंस्टीट्यूट भी चतरी है, है ना बेटा। वो क्या करती है ना, इंस्टीट्यूट पूछता कैसे पता है, माइक्रोसॉफ्ट का फाउंडर बिल गेट्स के साथ कौन था दूसरा, क्योंकि इंस्टीट्यूट को मालूम है तुम बिल गेट्स और रट्टा मार लोगे और तुमको वैसे भी पता है, पर बिल गेट्स के साथ दूसरा कौन सा फाउंडर था माइक्रोसॉफ्ट का, ये सवाल आता है। क्या बोलेंगे पॉल, क्या बोलेंगे बताओ, पॉल एलन। आगे देन एप्पल कंपनी के फाउंडर जो है ना, इसका है बेटा, है ना, एस एस आर। तुम्हारी तस्वीर के सहारे मौसम कई गुजारे, एस एस आर है ना, सुशांत सिंह, नहीं नहीं, एस एस आर क्या है बताओ यहाँ पे, एस एस आर है बेटा, याद रखेंगे। Steve Job, Steve Wozniak and Ronald Wayne, कौन है ये, फाउंडर्स है एप्पल के, याद रखेंगे। एस एस आर, ठीक है ना, किसके बताओ जल्दी से, एप्पल के फाउंडर्स है S S R, Steve Job, Steve Wozniak, Ronald Wayne and Amazon का तो आप सबको पता ही है बेटा, जेफ बेजोस, जेफ बेजोस है ना, इनका बीच में अभी डिवोर्स हुआ था तो काफी ये न्यूज में भी आ गए थे वापस से, वैसे भी होते ही है न्यूज में। चलो आगे, कोई नहीं, आते हैं आगे, ठीक है। सो ये बात होगी नेस्ले में। तो नेस्ले का फाउंडर कौन है, हेनरी नेस्ले। जब ये कंपनी बनी थी तब क्या नाम था, Anglo Swiss condensed milk company. अरे भाई साहब, ये इंडिया में कब आई, ये कब इंडिया में आई, ये इंडिया में आई 1923 में। ये एमसीक्यू आ सकता है कि नेस्ले इंडिया में कब आई ऑपरेशंस करने, 1923 में। फिर इसके कुछ जॉइंट वेंचर्स देखें, नेस्ले ने कुछ जॉइंट वेंचर किए थे मेजर कंपनीज के साथ। तो बोलते देखो, cereal partner world wide General Mills के साथ इन्होंने किया था। तो जनरल मिल्स एक कंपनी है, सीरियल्स इसके मिलते हैं, जैसे वो आप दूध दूध में डाल के जो खाते हैं ना वो सब चीज़ें। देन देन बेवरेज पार्टनर है ना, नेस्ले का बेवरेज पार्टनर, बेवरेज मतलब कोई भी ड्रिंक को बेवरेज बोलते हैं, तो जनरली सॉफ्ट ड्रिंक्स वगैरह के लिए बेवरेज शब्द यूज होता है, है ना। तो नेस्ले का बेवरेज पार्टनर था बेटा कोका कोला। इस पे एमसीक्यू आ चुका है कि नेस्ले ने अपने नेस्ले ने जॉइंट वेंचर किया था किसी बेवरेज कंपनी के साथ, वो कौन सी थी, कोका कोला। देन इन्होंने लैक्टलिस नेस्ले प्रोड्यू क्या है, प्रोड्यूस फ्रेश, ये क्या है छोड़ो, लैक्टलिस कंपनी के साथ भी किया था। एंड इन्होंने कोलगेट पामोलिव के साथ भी, है ना, कोलगेट पामोलिव के साथ भी क्या किया था, जॉइंट वेंचर। अब याद रखेंगे बस ये चार कंपनीज के नाम कि नेस्ले ने General Mills, Coca Cola, Lactalis and Colgate Palmolive के साथ क्या किया था, जॉइंट वेंचर्स किए थे अपने जिंदगी में, है ना, <laughs> ठीक है।
आगे और नेक्स्ट आते हैं इसके कुछ प्रोडक्ट्स के नाम। अब ये बताने की जरूरत है क्या आपको? है नेस्ले का क्या क्या आता है? मैगी नूडल्स नेस्ले कंपनी के हैं, नेस कैफे कॉफी पिया होगा आपने, किसकी है? ने, नेस्ले की। किट कैट चॉकलेट नेस्के नेस्कैफे नेस्ले की है। देन स्मार्टीज, नेस्क्विक, स्टूफर्स, ये सब ऐसे चॉकलेट्स वगैरह सब चीजें हैं। विटेल, मिल्क मेड, कार्नेशंस। अब क्या हुआ, जून 22 एग्जाम में सवाल आया एक्वा पन्ना है, हाँ वैसे तो आपकी बुक में पूरी लिस्ट दे दी है उन्होंने, अब इतनी लिस्ट थोड़ी ना पढ़ते बैठेंगे, कितने सारे प्रोडक्ट के नाम दिए, क्या एक एक प्रोडक्ट के नाम को याद करते बैठेंगे क्या? इंस्टीट्यूट ने सवाल पूछ लिया, इंस्टीट्यूट सवाल पूछ लिया एक्वा पन्ना, है ना, हाँ हम सर हमको तो एक ही पता है, आम का पन्ना। <laughs> और, और अभी सर गर्मी का सीजन भी है, हमको आम का पन्ना पता है सर, ये क्या है? एक्वा पन्ना, ये इनका वाटर ब्रांड है। जैसे कि उन्होंने कहा केंट प्यूरिफायर आता है, उन्होंने कहा केंट का प्यूरिफायर आता है, वैसे इनका ये होता होगा एक्वा पन्ना, समझ पा रहे हो बात? बस पानी का वाटर ब्रांड है। चलो आगे नेक्स्ट, तो याद रखेंगे आपको एमसीक्यू आएगा, एक्वा पन्ना कौन से कंपनी का वाटर ब्रांड है, क्या बोलोगे? नेस्ले। समझे बात, मार्क कर लेंगे जितना मैं बता रहा हूं, ठीक है ना। आगे नेक्स्ट, ओके अगली बात फिर आता है नेक्स्ट बेटा गोल्डमैन, गोल्डमैन सैक्स। चल जल्दी देखेंगे तो इसका इनकॉर्पोरेशन ईयर है 1869, हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क, है ना, तो अमेरिका है ना। हमने क्या बताइए, हमने आईजी भैया को पूछा कि आप न्यूयॉर्क चलोगे क्या, है ना, तो क्या बताइए ए आई जी, तो जी गोल्डमैन सैक्स कहाँ पे हेडक्वार्टर है? न्यूयॉर्क में है। एंड इनकॉर्पोरेशन ईयर क्या है? 1869। डेविड सोलोमन बेटा चेयरमैन सीईओ है, याद रखेंगे। एंड ये चेंज हुआ है अभी, याद रखेंगे ये चेंज है। डेनिस कोलमैन इसके सीएफओ है, पहले कोई और थे, अब ये नाम लिख लेना, ये अपडेटेड बता रहा हूं मैं, हमारे स्टूडेंट जर्नल जो है icai का उसके हिसाब से बता रहा हूं आपको। ये जो हमारा अपडेटेड स्टूडेंट जर्नल है ना, एक बार देख लीजिए तो आपको थोड़ा विश्वास आ जाएगा मेरे ऊपर कि MVSIR सच बोल रहे हैं। प्लीज एक बार यहाँ पे देख लीजिए ताकि आपको विश्वास आ जाए। ये देखो, ये सीएफओ किसका? गोल्डमैन का। तो गोल्डमैन का आपको सीएफओ बता रहा हूं, ये देखिए डेनिस कोलमैन। लेटेस्ट आपका जो स्टूडेंट जर्नल है दिसंबर 22 का, जो आपके एग्जाम के लिए एप्लीकेबल है, वही से बता रहा हूं, ठीक है ना। ओके आइए वापस, तो जिसके पास मेरे ये BCK शास्त्र नोट्स है उसमें तो सब अपडेटेड ही है ऑलरेडी, ठीक है। चलो ध्यान दीजिए, ओके ठीक है ना, बात समझ में आ गई तो याद रखेंगे। आ, क्या बताइए, ये इसको नोट कर लेंगे, Dennis Coleman. Okay and David Solomon कौन है? अभी करंट चेयरमैन सीईओ है, ठीक है। गोल्डमैन क्या है, देखिए बोलते हैं गोल्डमैन जो है इस कंपनी का पूरा नाम है the Goldman Sachs Group Inc. मैंने बोला था ना जैसे इंडिया में हम पब्लिक कंपनीज को का नाम लेते वक्त एंड में लिमिटेड लगाते हैं, रिलायंस रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड, तो पब्लिक कंपनीज को दर्शाने के लिए ऐसा लिमिटेड शब्द लगाते हैं एंड में। वैसे ही यूएसए वगैरह में ये शब्द लगाते हैं इंक या कॉर्प, C O R P dot मतलब कॉर्पोरेशन, I N C dot मतलब इनकॉर्पोरेशन, ऐसा। तो ये दर्शाता है क्या कि ये पब्लिक कंपनी है, लिस्टेड कंपनी है, ऐसा, ठीक है। तो देखो बोलते हैं Goldman Sachs Group Inc is a leading global financial services firm providing investment banking services. Generally क्या होता है बहुत बार कि ca बनने के बाद बहुत से लोगों की चाहत होती है कि हमें इन्वेस्टमेंट बैंकिंग सेक्टर में काम करना है, फाइनेंस सेक्टर में काम करना है। और मजे की बात है कि एक चार्टर्ड अकाउंटेंट को कोर फाइनेंस सेक्टर में जॉब मिलती ही नहीं है। ये सच्चाई है जीवन की, है ना। तो हमें जो है एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट हमें टैक्सेशन डिपार्टमेंट में, ऑडिट डिपार्टमेंट में, है ना, कॉस्टिंग वगैरह डिपार्टमेंट में तो भी क्या मिलता है, ये जॉब्स मिल जाती है। लेकिन कोर फाइनेंस फील्ड में अगर आपको जॉब चाहिए तो सिर्फ ca के बेसिस पे मिलना डिफिकल्ट है। ये नहीं बोलता कि नहीं मिल रही, नहीं मिलती है, लेकिन बहुत डिफिकल्ट होता है। इसके लिए जिन लोगों को फाइनेंस सब्जेक्ट में इंटरेस्ट होता है वो फिर कोर्सेज करते हैं FRM, financial risk management, CFA, chartered financial analyst. तो ऐसे जो लोग होते हैं जिनको इंटरेस्ट होता है फाइनेंस में, उनमें से मैं भी एक था, उनमें से मैं भी एक था, ठीक है ना। और इसलिए मैंने भी क्या बताइए CFA पढ़ना स्टार्ट किया था हमारे ज़िंदगी में। तो इसलिए मैंने भी CFA पढ़ना चालू किया था। और CFA में जो है टोटल तीन लेवल होते हैं, CFA में टोटल तीन लेवल्स होते हैं। तो मैंने लेवल वन इसका क्लियर किया है CFA का। इसे गोल्डन डिग्री माना जाता है फाइनेंस की, किसको, CFA को, ठीक है। तो आ, तो मुझे जो है एक्चुअली मुझे करना तो टीचिंग ही था, और ऐसे फाइनेंस का सब्जेक्ट या जो नंबर न्यूमेरिकल्स जिसमें होते हैं वो सब्जेक्ट्स मुझे पसंद है। तो मुझे फाइनेंस का सब्जेक्ट ही वैसे पढ़ाना था। मैं ca फाइनल में स्ट्रेटेजिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट करके एक सब्जेक्ट था, उसकी मैंने एक बुक बनाई थी सबसे पहले। मेरा सबसे पहला काम था टीचिंग में कि मैंने बुक बनाई थी SFM सब्जेक्ट के लिए। और फिर ca इंटर लेवल पे फाइनेंशियल मैनेजमेंट करके सब्जेक्ट आता है, है ना, फाइनल में भी फिर इंटर में भी होता है, पर इंटर में फाइनेंशियल मैनेजमेंट सब्जेक्ट के साथ Economics होता है। तो मैंने सोचा एक काम करता हूँ, फाउंडेशन में Economics BCK पढ़ाता हूँ, फिर वही बच्चे आके पढ़ेंगे इंटर में हमसे, ठीक है। तो बस अब पढ़ा रहे फाउंडेशन में Economics BCK और इंटर में ये पढ़ा रहे फाइनेंशियल मैनेजमेंट। अब बात आती तो सर आपने फिर आगे क्यों नहीं किया, आपने लेवल टू लेवल से क्यों नहीं दिया? तो अब बात होती बेटा यूज केस की, है ना। अब मुझे फिलहाल इसका उतना यूज मेरे लिए नहीं लगता है, है ना। अब मेरे लिए मुझे इतना फिलहाल इसका यूज फिलहाल नहीं है। मैं इसको परस्यू इसलिए कर रहा था ताकि मुझे जल्दी से एक कहीं जॉब मिल जाए अच्छी, ताकि जो है हम जॉब के साथ साथ टीचिंग कर सके। और मुझे जॉब जो है वो कोर ca के फील्ड्स में नहीं करना था, तो इसलिए मैंने स्टार्ट किया था।
एंड जो है बाद में आ, अब सरकमस्टांसेस अब ऐसे कि अब मुझे जॉब नहीं करनी है फाइनेंस में, अब है ना, मैं तो पढ़ा रहा हूँ, राइट। तो अगर आगे कभी ऐसा मन किया मुझे कि चलो अब सी एफ ए भी पढ़ाते हैं, तो फिर हम इसके बारे में सोचेंगे आगे करने का, पर अभी मुझे ज़रूरत नहीं लगती तो अभी नहीं कर रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे आएंगे, वापस आएंगे, तो यहाँ पे आएंगे तो ठीक है। तो इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में क्या होता है कि जैसे अगर किसी कंपनी को नए शेयर्स इशू करवाने हैं या अगर किसी कंपनी को जो है आ, पैसा रेस करना है पब्लिक से, तो इक्विटी शेयर्स इशू करके या डिबेंचर्स बॉन्ड्स इशू करके कर सकते हैं। लेकिन ये कैसे करते हैं, इसका क्या प्रोसेस होता है, कैसे प्राइस सेट करेंगे अपने शेयर्स की, ये सारी चीजों में हेल्प करता है इन्वेस्टमेंट बैंक। समझ पा रहे हो, ऐसा होता है। तो किसी भी कंपनी को पैसा रेज वगैरह करना है स्टॉक मार्केट वगैरह से, तो वो क्या करती है कंपनी, वो इन्वेस्टमेंट बैंक्स की हेल्प लेती है, ठीक है। सो, ये जो है investment banking, securities and investment management services भी प्रोवाइड करती है। कौन? गोल्डमैन सैक्स। मतलब कंपनीज जो अपने पैसों को भी कैसे मैनेज कर सकते हैं, है ना, वो उसकी सर्विसेज कौन प्रोवाइड करता है? गोल्डमैन सैक्स, ठीक है। बस एक एमसीक्यू इसमें आ सकता है कि ये this is the biggest investment banking enterprise in the world, ये एमसीक्यू आ सकता है। ये क्या आ सकता है बताइए? एमसीक्यू में आ सकता है जी, है ना, क्या बताइए, ये एमसीक्यू आ सकता है बेटा, क्या बताइए कि it is the biggest investment banking enterprise in the world. समझ पा रहे हो बात? तो ये आपको आ सकता है सवाल, ठीक है। बड़े आगे नेक्स्ट, ओके, हम्म, बात समझ में आ गई सर। ca के साथ सीएफए हो सकता है, ये सब बातें बाद में करेंगे, अभी हम उसकी बात नहीं कर रहे हैं, ये तो पढ़ाई पे ध्यान दो, है ना, अपने सब फाउंडेशन पहले अपन कर लेते हैं, फिर आगे की बातें सोचेंगे, ठीक है ना। आइए राइट, पहले अभी पढ़ लो, हम अलग से सेशन लेंगे कभी, तब बात करेंगे उसके, ठीक है। आइए इधर, तो अब जो है इसके फाउंडर्स का नाम याद रखेंगे, मार्कस गोल्डमैन, सैमुअल सैक। तो ये है मार्कस गोल्डमैन और ये है सैमुअल सैक। अब देखो बेटा, ये जो है है ना, ये ये सैमुअल सैक जो है, ये इनके दामाद थे। किसके? मार्कस गोल्डमैन के दामाद थे सैमुअल सैक्स। अब आपको लगेगा सर फोटो में तो दोनों ही सेम एज के लग रहे हैं, है ना, फोटो में तो दोनों ही सेम एज के लग रहे हैं, ऐसा कैसे हो सकता है? अरे बेटा ये तो ऐसी बात हो गई कि अगर आपने अपना बचपन का फोटो और आपके पापा का बचपन का फोटो लाए और बोला कि देखो ये मेरे पापा है, तो हम ऐसा बोलेंगे क्या, अरे यार आपके पापा और आपके तो ये सेम लग रही फोटो में। समझे बात? ये ये बात है आप।
ठीक है ना। <laughs> तो ये ये दोनों कौन है, फाउंडर है किसके, गोल्डमैन सैक्स के, ठीक है। फिर बाद में इन्होंने अपने फैमिली में और लोगों को बाद में जो है काफी सारे इसमें चेंजेस हुए, हमको हिस्ट्री में नहीं जाना अभी, बस इतना याद रखेंगे। Goldman Sachs incorporation year, headquarter, chairman, CEO. Next ये इन्वेस्टमेंट बैंकिंग कंपनी है एंड दुनिया की सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट बैंकिंग एंटरप्राइज है एंड इनके फाउंडर्स के नाम याद रखेंगे। खत्म, टाटा बाय बाय। हम बढ़ रहे हैं आगे अगली कंपनी पे, नेक्स्ट कंपनी देखेंगे। नेक्स्ट है बेटा आईबीएम, ठीक है ना। आईबीएम, आईबीएम का फुल फॉर्म है इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। और देखो आगे क्या लिखा है, कॉर्प मतलब कॉर्पोरेशन, है ना, मतलब ये भी पब्लिक कंपनी होगी ऐसा। 1911 में इनकॉर्पोरेशन आ रहे हैं, हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क सिटी में, New York city USA. And chairman कौन है बताओ, अरविंद कृष्णा। तो ये है अरविंद कृष्णा जी। एंड सीएफओ है जेम्स जे कैवनो, राइट। तो सर सीएफओ का नाम याद नहीं रहा चलेगा, चलेगा। सर ये याद नहीं रहा चलेगा, चलेगा वैसे, पर रीड करके रख लेना, मार्क करके रख लो, ठीक है। आइए, तो ये क्या करती है, ये आईटी कंपनी है, मल्टीनेशनल टेक्नोलॉजी कंपनी, ठीक है ना। तो ये क्या करती है, ये जो है ना बहुत सारे कंप्यूटर के पार्ट्स वगैरह बनाती है अलग अलग, है ना, सॉफ्टवेयर वगैरह बनाती है। So it manufactures and markets computer hardware, middleware, software, है ना, and offers hosting and consulting services. मतलब सॉफ्टवेयर से ही रिलेटेड, कंप्यूटर से रिलेटेड कंसल्टिंग सर्विसेज देंगी, है ना। ओके, आगे नेक्स्ट, बस ये क्या काम करती है, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड काम है, कंप्यूटर से रिलेटेड सॉफ्टवेयर हार्डवेयर बनाती है। कौन, आईबीएम, बस इतना याद रखेंगे। आगे नेक्स्ट, फिर बात आती है, ये बहुत बढ़िया पॉइंट है, एमसीक्यू आ सकता है। इनका एक रिकॉर्ड है for most patents generated by a business. इनका रिकॉर्ड है कि दुनिया में सबसे ज्यादा पेटेंट्स कौन से कंपनी ने रजिस्टर किए हैं, वो है आईबीएम। तो मेरे एक इमीडिएट क्लोज रिलेटिव है जो एक्चुअली में आईबीएम में वो जॉब करते हैं एंड उनके नाम से ही छह पेटेंट, कितने, छह पेटेंट सिर्फ उनके नाम से रजिस्टर्ड है। समझ पा रहे हो बात? तो एक्चुअली में ये कंपनी बहुत ज्यादा क्या बताइए, इनोवेशन पे बहुत ज्यादा वर्क करती है, अपने एम्प्लॉयज को भी बहुत एंकरेज करते हैं लोग इनोवेशन करने के लिए, और इसलिए इन इस कंपनी के नाम पे इतने सारे पेटेंट्स रजिस्टर्ड हैं। समझ पा रहे हो? तो बहुत ज्यादा बड़ी बात है। आगे बढ़ेंगे, इन्होंने क्या क्या इन्वेंशंस किए हैं, क्या क्या नई चीजें लाई हैं। बोलते हैं एटीएम मशीन, जो आप बैंक से पैसा निकालने जाते हो ना जिस मशीन में, वो एटीएम मशीन सबसे पहले बनाई थी आईबीएम ने। अब अगर अब अगर हम ये गूगल पे जाके सर्च करें ना कि एटीएम, अच्छा एटीएम का फुल फॉर्म बताइए, चलो देखते हैं, एटीएम का फुल फॉर्म बताओ जल्दी, एटीएम का फुल फॉर्म बताइए जल्दी से।
एटीएम का फुल फॉर्म, अरे अरे आप सब तो करेक्ट वाला बता रहे हो। अरे यार मुझे लगा आप एनी टाइम मनी लिखोगे। <laughs> ये अरे यार ये इंटेल, आज के क्लास में इंटेलिजेंट बच्चे आ गए क्या मेरे, हैं? अरे यार एनी टाइम मनी तो लिखो कोई यार। ये क्या हो गया? ऑल, अच्छा ऑल टाइम मनी, यार ये नया मिला है, एनी टाइम मनी का ऑल टाइम मनी। तू पैसा पैसा करती है क्यों? हाँ ऑल टाइम, एनी टाइम छोड़ो ऑल टाइम, वाह। तो क्या है बताओ? हाँ हाँ ये भी बात सही है बेटा। देखो देखो निशांत का देखो बेटा आप, है ना, निशु भैया का नाम खराब कर रहा है ये निशांत पाठक, लिखता है अंजलि तारक मेहता, बताओ ये इसका अलग ही चल रहा है, ये अलग ही चल रहा है इसका। अब ध्यान दीजिए। <laughs> तो क्या बताइए जल्दी से। तो बोलते हैं कि एटीएम का फुल फॉर्म होता है ऑटोमेटेड टेलर मशीन। तो आप जब बैंक में जाते हैं ना, तो बैंक में जाके आप जब पैसा विड्रॉ करते हैं, तो पहले के ज़माने में क्या होता था कि आप लाइन में लगना पड़ता था, फिर सामने ऐसा कांच रहेगा, कांच के पीछे एक बंदा बैठा रहता है और वो सारी टाइपिंग वाइपिंग करते रहता है, आपका चेक लेगा, वो चेक करेगा, फिर आपको कैश देगा। उस व्यक्ति को टेलर बोलते हैं, टेलर। अब आपको जब बैंक से पैसा निकालना है तो अब वो टेलर वहां पे बैठा नहीं है, अब सामने मशीन है, तो टेलर का जो काम है वो ऑटोमेट हो गया है, इसलिए उसे बोलते हैं ऑटोमेटेड टेलर मशीन, जिससे पैसा निकाल सकते हैं। अब बात क्या होती है कि अगर हम गूगल में सर्च करेंगे तो अगर हम गूगल में सर्च करेंगे तो ये जो एटीएम के ना अलग अलग लोगों ने बोला है कि नहीं नहीं मैंने एटीएम सबसे पहले बनाया, कुछ बोलते हैं नहीं नहीं मैंने सबसे पहले बनाया, उसमें आईबीएम भी है, बोलती है नहीं नहीं मैंने बनाया पहले। सर तो हम क्या माने जो बुक में दिया है, बुक में बोला ना कि इसने किया इन्वेंट तो इसने किया, बात खत्म। भाई ने बोला करने का तो करने का, समझ पा रहे हो बात? हाँ बस, तो इंस्टीट्यूट ने बोला कि ये है इन्वेंशन तो ये है इसका इन्वेंशन है, बात खत्म। फिर पीसी पर्सनल कंप्यूटर सबसे पहले बोले इन्होंने बनाया। फ्लॉपी डिस्क बोलते बेटा आजकल जैसे तुम हार्ड डिस्क में सारे सारी चीजें स्टोर करते हो, याद आ रहा है, हार्ड डिस्क में सारी चीजें तुम स्टोर जो करते हो वो हजार जीबी, वन टेराबाइट, टू टेराबाइट है ना। पहले के जमाने में बेटा आती थी फ्लॉपी डिस्क। क्या आती थी पहले के जमाने में? पहले के जमाने में आती थी बेटा फ्लॉपी डिस्क। अरे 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 मतलब मैं आपको क्या ही बताऊं बेटा, मैं आपको क्या ही बताऊं अब।
है ना। मैं आपको क्या ही बताऊं अब, floppy disk, floppy disk storage, इसमें कितना स्टोर हो सकता था बताओ आपको, कितना स्टोरेज था। ये देखो, बोलते हैं कि फ्लॉपी डिस्क जो है ना उसमें 80 केबी या 1.44 मेगाबाइट, 1.44 एमबी इतना स्टोर होता था। किसमें? फ्लॉपी डिस्क में। ऐसी दिखती थी फ्लॉपी डिस्क, इसको कंप्यूटर में से डालना पड़ता था। कितना? 1.44 एमबी। मतलब बेटा आज आप मोबाइल से फोटो खींचते ना, फोटो वो भी 4-5 एमबी का होता है। तो अगर एक फोटो स्टोर करना है तो 4-5 फ्लॉपी डिस्क लगेंगे आपको आज के जमाने में। ये समझ पा रहे हो बात? ऐसा है ना, एकदम खत्म, टाटा बाय बाय। तो पहले फ्लॉपी डिस्क का जमाना था, फिर धीरे धीरे सीडी पे आए, सीडी कॉम्पैक्ट डिस्क, फिर डीवीडी आई, फिर बाद में पेन ड्राइव, और आजकल हार्ड डिस्क। हार्ड डिस्क में तो हजारों जीबी हैं। अरे भाई साहब कितना ज़्यादा स्टोर करते हैं है कि नहीं। चलो सर, कल से फाउंडेशन क्लास नाइट 8 बजे है क्या? कल किसने बोला कल है? क्या बोलते रहते यार ये लोग। इधर ध्यान दो रे, बात मैं बता दूंगा ना आपको कब क्या क्लास है। और पहले तो लाइक ठोको वरना दनादन फटके लगेंगे अभी सबको। हाँ आजकल गा, आप गाना भी डाउनलोड करते तो कम से कम पाँच एक एमबी का गाना होता है, तो आपको हाँ एक एक लाइन, जैसे गाने का एक लाइन एक फ्लॉपी डिस्क में, दूसरा दूसरे फ्लॉपी डिस्क में, ऐसा। तो ऐसी बात नहीं है बेटा। क्या होता है कि जैसे आजकल चीज़ें ज़्यादा, जैसे आजकल एच डी फोर के ये आजकल आया है ना, तो समय के साथ साथ जिस प्रकार का स्टोरेज होगा उस प्रकार की चीज़ें बनेगी। तो पहले के ज़माने में इतनी ज़्यादा भारी भरकम चीज़ें होती ही नहीं थी, तो इसमें काम होता था, समझे बात? ऐसा है वो तो धीरे धीरे इवॉल्व हुई चीज़ें, तो और अब जाके हम जो है हार्ड डिस्क वगैरह यूज़ करते हैं, ऐसा है। तो सबसे पहले कौन लाया था? फ्लॉपी डिस्क, आईबीएम। फिर आईबीएम नहीं चलाया, देखो हार्ड डिस्क भी सबसे पहले आईबीएम ने लेके आया, इन, इनका इन्वेंशन है। देन मैग्नेटिक स्ट्राइप कार्ड, आपने वो देखा है, एटीएम कार्ड होगा आपका, डेबिट कार्ड, उसमें ना ऐसे ब्लैक कलर की पट्टी होती, पट्टी ब्लैक कलर की, जिसमें ऐसा आप स्वाइप करते हैं, वो भी इन्होंने पहले बनाया बोलते हैं, इनका इन्वेंशन है वो भी। देन यूपीसी बारकोड, ये बारकोड क्या होता है, जब आप ये अपना करते ना क्या शॉपिंग वॉपिंग, अब ये डी मार्ट पैंटालून से, तो वो क्या करते हैं, ऐसा प्रोडक्ट को लेते हैं, उसमें पीछे वो स्टिकर चिपका रहता और उनके पास ऐसा कुछ तो भी रहता ऐसा गन जैसा, ऐसा उसको दिखा दे और टी आवाज आती और उसको रख देते। फिर दूसरा प्रोडक्ट लेंगे, टी रख देते, फिर दूसरा प्रोडक्ट टी रख, तो ऐसे टी करके आवाज आती। मतलब क्या हुआ, वो वो बार कोड ऐसा स्कैन कर लिया तो पूरा सिस्टम में उसका डेटा आ जाता।
ऐसी बात है। वो होता है बारकोड, किसने लाया सबसे पहले बोलते हैं, क्या बात है। चलो आगे बढ़ेंगे। अगला बोलते हैं आईबीएम की ना एक इंडियन सब्सिडियरी है, आईबीएम की एक क्या है बताओ, इंडियन सब्सिडियरी, जिसका नाम है आईबीएम इंडिया प्राइवेट लिमिटेड। इसके एक इंडियन सब्सिडियरी है आईबीएम की, जिसके संदीप पटेल कौन है, मैनेजिंग डायरेक्टर है, याद रखेंगे। तो आईबीएम की इंडियन सब्सिडियरी का एमडी मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है, संदीप पटेल, याद रखेंगे। अब ऐसा हो सकता है कि ये बदल गए हो, ऐसा हो सकता है कि ये बदल गए हो। वैसे भी आपने तो बेटा ये रियलाइज किया ही होगा जिंदगी में कि लोग अक्सर बदल जाते हैं, है कि नहीं। छोड़ो, वापस आएंगे। तो एक्चुअल में हो सकता है कि ये पोस्ट पे अब कोई और हो, लेकिन हमारे बुक में ये लिखा है तो हमको भी यही याद रखना है। क्या बात समझ पा रहे हो? आगे नेक्स्ट, अगली बात, आईबीएम इंडिया में कब आया, एमसीक्यू आ सकता है 1992 में। मुझे बताइए, मुझे बताइए नेस्ले इंडिया में कब आया था? मुझे बताइए जल्दी से कि नेस्ले इंडिया में क्यों आया था? हाँ यार तुम लोग को इतनी हंसी क्यों आ रही, समझ में नहीं आ रहा मेरे को यार। हाँ अच्छा, कल का क्लास रात को, रात का दिख रहा है कल का क्लास, अच्छा ऐसा है क्या, मुझे नहीं पता, मैं चेक करता हूँ। ओ एक क्लास में हुआ ऐसा, कोई बात नहीं, हम ठीक कर देंगे उसको, ठीक है, टेंशन मत लो, रात का नहीं है कुछ भी। Teaching is very nice king, अरे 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 अरे, ठीक है ना। हाँ तो आप ध्यान दीजिए, तो ये क्या है बताओ। हाँ आईबीएम कब आया था बताओ, सॉरी नेस्ले कब आया था, नाइनटीन ट्वेंटी, 1923 में आया था। वैसे आईबीएम कब आया था, 1992 में। और इन्होंने इंडिया में आके कैसे चालू किया अपना काम, टाटा के साथ जॉइंट वेंचर किया था इनिशियली। तो 1992 में टाटा के साथ जॉइंट वेंचर किया था किसने, आईबीएम ने। और इन्होंने कंपनी बनाई थी टाटा इंफॉर्मेशन सिस्टम लिमिटेड। बाद में आईबीएम अलग हो गया और अब अपने नाम से भी काम करता है इंडिया में, ठीक है। इस कंपनी का पुराना नाम किसका, आईबीएम का पुराना नाम क्या था, computing tabulating recording company. Mark करेंगे, computing tabulating recording company. MCQ आ सकता है कि आईबीएम का पुराना नाम क्या था। उसके बाद इसको रीनेम करके अभी जो नाम है इंटरनेशनल बिजनेस मशीन, ये किया 1924 में। ये याद मत रखना, ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि कब किया, वो इंपॉर्टेंट नहीं है, किया है याद रखेंगे। एंड रेड हैट करके एक कंपनी है रेड हैट, इसको अक्वायर किया था आईबीएम ने 2019 में। तो जितने मैंने इंपॉर्टेंट पॉइंट बोले हैं बस इतने ही मार्क करेंगे और जिंदगी में आगे बढ़ेंगे, बस इतना ही काम का इसमें। नेक्स्ट, हाँ सर कोई ये देखो, ये आत्मान जो है, आत्मान बोल रहे हैं सर क्या कुछ चेंजेस है क्या थर्ड चैप्टर में? तो आत्मान की आत्मा आज जागी है बेटा। मैं पिछले रिवीजन वीडियोस में खुद ही कमेंट कर, करता हूँ पहले कि भैया पुराना नहीं देखने का BCK Chapter 3 के लिए, लेटेस्ट वाला देखने का। ये भाई साहब पुराने लेक्चर को देख के मजे उठा रहे हैं उसका, हैं बेटा लेटेस्ट देखना है, इसमें इसमें चेंजेस आए हैं। जैसे मेरा जो फर्स्ट लेक्चर है इसका फर्स्ट लेक्चर वो जाके चेक करना, उसमें बताया मैंने, ठीक है ना। हाँ चलो आगे नेक्स्ट, अब अगली बात देखेंगे, ठीक है ना बेटा। तो इसमें चेंजेस है राजा, आपको जो है ना ये ये चेक करना है। एक दिसंबर 22 का ये आया है, क्या आया है दिसंबर 22 का स्टूडेंट जर्नल, वो देखना है, उसमें अपडेट्स आपको दिए हैं। आपके कुछ चेयरमैन वगैरह के नाम चेंज हुए हैं और ये रैंकिंग नई वाली आई है 2022 वाली, तो ये याद रखना है, ठीक है। ये सब बताने वाला हूं मैं। अच्छा और एक चीज आप क्या कर सकते हैं, आप जो है मस्त पैकी क्या करोगे, B I T B I T dot L Y slash M V sir Unacademy. देखो गूगल भी बहुत क्या बताइए समझदार है, उसको समझ में आ गया एम वी सर की क्लास है तो यही लिखना है, तो आ गया। देखो ये लिखने का B I T dot L Y slash M V sir Unacademy, समझ पा रहे हो बात। इसमें देखो आपको अलग अलग ऐसे टैब दिखते हैं, आपके मोबाइल में ऊपर आते हैं टैब, तो उसमें सी ए एफ मतलब ca foundation, अभी फाइनल में तो पहुंचे नहीं अपन, तो फाउंडेशन की बात चल रही होंगी ना वहां पे, है ना। तो क्या कहाँ जाने का अपने को, ca foundation में जाने का। फिर यहाँ पे चेक करो आप क्या हो रहा है, यहाँ पे देखो क्या क्या हो रहा है। ये देखो ये BCK Chapter 3 की प्लेलिस्ट की लिंक दी है। फिर यहाँ पे देखो मैंने दिया है स्टूडेंट जर्नल, ये स्टूडेंट जर्नल जो मैं अभी बता रहा हूँ अपडेट, इस पे बस क्लिक करना तो डाउनलोड हो जाता हो। वाह वाह सर वाह, मजा ही आ गया है, है ना। चलो आगे नेक्स्ट अगली बात देखेंगे, इधर आओ, ठीक है ना। तो वहां से डाउनलोड कर सकते हो। आइए वापस कहाँ गए हम, इधर, ये कहाँ आ गए हम, पांचवे कंपनी में आ चुके हैं। आइए तो फिफ्थ कंपनी, टोटल दस कंपनी बेटा, हम पांचवे कंपनी में आ चुके हैं। पांचवी कंपनी बेटा एचपी। चलिए सो एचपी इंक, इसका कंपनी का नाम क्या भाई, ह्यूलेट पकार्ड, ठीक है। 1939 में क्या है इसका जी, 19, हाँ सर सिक्स चैप्टर का एमसीक्यू कंपाइलर डालो ना सर ये वाले लिंक पे, नहीं आगे। तो एचपी इंक जो है इनकॉर्पोरेशन ईयर 1939 है इसका। हेडक्वार्टर कहाँ है बताओ, कैलिफोर्निया यूएस में इसका हेडक्वार्टर है। तो कैलिफोर्निया में लैपटॉप बनाने से रिलेटेड कंपनीज है, तो कौन से कौन से बताओ, HP, Intel, Apple, yes और नो, एचपी, इंटेल, एप्पल, ठीक है। कहाँ, कैलिफोर्निया में इसका हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट देन इसका चेयरमैन कौन है, एनरिक लॉरेस सीईओ भी एनरिक लॉरेस है एंड सीएफओ है मैरी मैरी मायर्स। तो इसको ना एक बार ये कर लेंगे, ये पहले कोई और था यहाँ पे, वो कोई वो था शायद वो चार्ल्स विक्टर बर्ग, चिप बर्ग करके नाम था, वो चेंज करेंगे अभी, ये ये हो गया अभी एनरिक एनरिक लॉरेस है ना बेटा, ये एनरिके नहीं होता है, एनरिक, ठीक है, एनरिक इग्लेसियस, यू हाँ वो वाला, वो सिंगर अलग है, ये अलग है, एनरिक लॉरेस। हाँ चलो आगे, तो ह्यूलेट पकार्ड जो है ये क्या है, ये अमेरिकन मल्टीनेशनल, हाँ ये भी आईटी कंपनी बोलते हैं, आईटी कंपनी, ये आप सबको पता है, ये भी हार्डवेयर है ना, इस हार्डवेयर मतलब क्या, जैसे इसके mouse, keyboard, laptop, computer, printer, ये सारी चीजें आती है, हार्डवेयर, कंप्यूटर हार्डवेयर की सारी चीजें, सॉफ्टवेयर भी आते हैं इसके, इसके सॉफ्टवेयर भी आते हैं एचपी कंपनी के, राइट, ओके। इसके फाउंडर का नाम क्या है, William Hewlett and David Packard. तो इन्होंने अपने सरनेम के ऊपर रख दिया, इन्होंने अपने सरनेम के ऊपर क्या रख दिया बताओ जल्दी से, हाँ क्या रख दिया इन्होंने, कंपनी का नाम रख दिया एचपी। अभी जैसे कल जाके, कल जाके मैं एंड प्रणव सर साथ में मिलके कोई कंपनी चालू करे तो क्या हो जाएगा नाम, वीपी वोरा पोपट, बताओ, तो ये वीपी हो जाएगा, ऐसा काम है। आगे अब इन्होंने क्या किया देखो, 2015 में इनको बहुत ही मस्ती थी, 2015 में इन्होंने क्या किया अपने बिजनेस को, देखो इनका ना, इनका ना दो चीजें बहुत ज्यादा बिकती है, एक है क्या बताइए, मतलब कंप्यूटर के आइटम्स एक तो, और एक प्रिंटर, मतलब प्रिंटर अलग से काफी बिकता है, काफी फेमस है एचपी का प्रिंटर, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, अब सुनिए ध्यान से, हाँ इन्होंने जो है ना बेटा 2015 में अपने पीसी बिजनेस को और प्रिंटर बिजनेस को अलग अलग किया, बस इतनी बात है। तो इन्होंने 2015 में क्या किया, they split the PC and printer business from its enterprise product and इससे उन्होंने अब दो कंपनी बना ली, एचपी इंक जिसमें कंप्यूटर वगैरह बिकते हैं और ह्यूलेट पकार्ड एंटरप्राइजेस जिसमें प्रिंटर बिकते हैं। ऐसा इसका विजन जो है वो देखिए याद रखने लायक है, इसका विजन, इसका विजन याद रखने लायक है। बोलता है to create technology that makes life better for everyone, everywhere, every person, every organisation, every community around the globe. So याद रखेंगे, to create technology that makes life better for every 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 every. तो जब ऐसा हुआ तो एचपी का विजन है, एचपी का विजन है, राइट। और इन्होंने आ, पह, पहला नोटबुक बनाया था, नोटबुक, तो आप जिस पे लिखते वो नोटबुक नहीं, अरे छोटे लैपटॉप को नोटबुक बोलते हैं लोग। तो first notebook with ocean bound plastic, अरे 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 मतलब वो कुछ तो भी उसको रिसाइकल रिसाइकल करके किया होगा। तो इन्होंने ऐसा क्या, उनका ऐसा रिकॉर्ड बन गया, दुनिया का सबसे पहला ओशन बाउंड प्लास्टिक से जो बनाया है नोटबुक, किसने बनाया बोले एचपी ने बनाया, बस। तो इसमें काम की बातें इतनी है।
एचपी में काम की बातें इतनी है। बड़े आगे बताइए, फास्ट चलिए जल्दी। क्या हम आगे बढ़ सकते हैं जिंदगी में? क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? ठीक है सर, बढ़िया, आगे क्या करें सर, आपकी जिंदगी है, आप मना करते तो भी मैं आगे बढ़ता बेटा। चलिए आइए ध्यान देंगे नेक्स्ट। सो अगली कंपनी देखेंगे अपन। हम्म sir CA sir economics chapter one की एमसीक्यू क्लास कैसे एक्सेस कर सकते हैं? बेटा उंगली से। कैसे? देखो आपको आपके मोबाइल में जाना है ब्राउजर में और उंगली करनी है और वहां पे लिखना है बी ए, ये B I T dot L Y slash M V Unacademy. फिर आपको इसमें जाना है नीचे नीचे ऐसे देखो, ऐसे नीचे नीचे जाओ इधर, तो यहाँ पे चेक करो एमसीक्यू कंपाइलर बुक, इसमें Economics चैप्टर 1 के दो सेशन मैंने ऑलरेडी लिए हुए हैं, है ना। Economics चैप्टर 5 का करवा दिया है, BCK Chapter 4 का करा दिया है, तो जाके देखिए, है कि नहीं बात बताओ। वाह क्या बात है यार, आप कितने इंटेलिजेंट लोग हैं आप सब, क्या बताऊं मैं, मजा ही आ गया है। चलो तो अब अगला देखेंगे इंटेल। इंटेल बोलते हैं, ये इंटेल शब्द जो है ना, इंटेल, इसका फुल फॉर्म होता है बोले इंटेलिजेंस इनसाइड, हाँ, या इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन, या बोलते हैं इसको इंटीग्रेटेड इलेक्ट्रॉनिक्स। मतलब बोलते हैं ये ऐसी चीजें बनाते हैं जो कंप्यूटर के अंदर लगती, कंप्यूटर के अंदर उसे इंटीग्रेटेड, इंटीग्रेटेड इलेक्ट्रॉनिक आइटम बनाते हैं। तो इसकी एक ऐड आई थी टीवी पे, इसके ऐसी ऐड आई थी टीवी पे कि वहां पे ना एकदम सब लोगों ने क्या बताइए, मतलब एक ऑफिस जैसा रहता और सब लोग को ढूंढते रहते हैं, कुछ ढूंढते रहते हैं, कुछ तो भी ढूंढते रहते हैं वो। फिर एकदम से एक व्यक्ति जो है ऐसा ऐसा उंगली करके बताता है, yes I have found it ऐसा। फिर वो कैमरा जो है ऐसा जूम करता है ऐसा उंगली पे, और फिर मतलब इनका ऐसा बोलना है कि ये इतनी छोटी छोटी आइटम बनाते हैं कंप्यूटर के अंदर की। अरे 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 अरे, आप समझ पा रहे हो, ऐसा ऐड करते ही लोग, है ना, इंटेल इनसाइड ऐसा। तो बोले ज्यादातर कंप्यूटर में, ज्यादातर लैपटॉप में इंटेल के जो पार्ट्स वगैरह है लगते हैं ऐसा, ठीक है। अब ध्यान दीजिए इधर, ठीक है। हाँ सर याद आ गई बोल रहे हैं बेटा, किसकी ऐड की याद आई कि तुमको याद आ गई? चलो वापस आएंगे। तो 1960s में दो कंपनी आई थी, एक के बाद एक आई थी दंद नादन दन। 1968 में इंटेल और जस्ट एक साल बाद 1969 में वॉलमार्ट, करेक्ट। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए आगे, हाँ नेक्स्ट अगला, तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? कैलिफोर्निया में है। चलो ओमार इशरक, तो ये है ओमार इशरक जी, ये कौन है बताइए? ये इंटेल के चेयरमैन है एंड सीईओ जो है पैट्रिक पॉल, सरनेम आप खुद पढ़ लेना उसका, और सीएफओ है डेविड जिंसर। तो तो, तो चेयरमैन का नाम याद रखने की कोशिश करेंगे, ठीक है ना, ओमार इशरक, समझ पा रहे हो बात, ठीक है। बाकी आप रीड कर सकते हैं, इसको मार्क करके रखे बस, ठीक है ना। ओके आगे बढ़ेंगे। हाँ इसमें भी कुछ चेंज है, शायद डेविड जिंसर पहले कोई और था, तो इतना अपडेट कर लेंगे। सीईओ भी शायद पहले कोई और था, इसको बस एक बार देख लेंगे, अपडेटेड वाला बता रहा हूँ, ठीक है। हाँ अरे यार तुम क्या हंस क्यों रहे, समझ में नहीं आ रहा मेरे को आज यार। चलो आगे देखो, इंटेल कॉर्पोरेशन, तो इंटेल देखो आर क्या लिखा, नाम क्या है, कॉर्पोरेशन, मतलब ये भी क्या है, पब्लिक कंपनी होगी ऐसा, ठीक है ना सर, सीईओ सेम है, ठीक है, ओके नाचो फिर। तो इंटेल कॉर्पोरेशन एक अमेरिकन मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशन है। मल्टीनेशनल मतलब इसके भी ऑपरेशंस मल्टीपल कंट्रीज में है। अच्छा ये क्या है, एक टेक्नोलॉजी कंपनी, ये भी आईटी कंपनी है। अब एमसीक्यू देखो क्या आएगा, सुनिए प्लीज ध्यान दीजिए, एमसीक्यू क्या आएगा, ये वर्ल्ड की largest and highest valued semiconductor chip maker है बेस्ड ऑन रेवेन्यू। अब बहुत इंपॉर्टेंट है, हम जब कंपैरिजंस करते हैं, जैसे मैंने बोला, जैसे बेटा मैंने बोला कि नवीन अच्छा है, अरे पर किस चीज में अच्छा है ये तो बताओ, समझे बात। मैं बोल रहा हूं Intel is largest and highest valued semiconductor chip maker, किस बेसिस पे, रेवेन्यू के बेसिस पे। तो इसका एक मेजर काम है बेटा सेमीकंडक्टर चिप बनाना, और ये जो सेमीकंडक्टर चिप होती है ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है लैपटॉप्स वगैरह के लिए, कार वगैरह के लिए। हाँ तो इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स में ये जो चीजें होती है सेमीकंडक्टर चिप, ये लगती ही लगती है। और बीच में जब कोरोना आया था उस समय सेमीकंडक्टर चिप का प्रोडक्शन बंद हो चुका था, इसीलिए एकदम से लैपटॉप वगैरह के प्राइसेस बढ़ चुके थे कोरोना के समय पे। ऑब्वियसली उस समय पे डिमांड भी काफी बढ़ गई थी, वो भी एक रीजन है, लेकिन ये भी एक मेजर रीजन था कि जो इनपुट था सेमीकंडक्टर चिप वो भी बहुत महंगा हो गया था उस समय पे, क्योंकि इसका प्रोडक्शन रुक चुका था। तो दुनिया में जितनी भी है ना, तो दुनिया में क्या बताइए, तो बेटा दुनिया में जितनी भी जो, हाँ दुनिया में बेटा जितनी भी हमारी क्या है, दुनिया में जितनी भी हमारी सेमीकंडक्टर चिप मेकर कंपनी होंगी, वैसे बहुत सारी नहीं है <laughs> ठीक है ना, ये एक है और एक वो ताइवान में है, ठीक है। हाँ, तो जितनी भी है ना उन सब में सबसे ज्यादा रेवेन्यू किसका है, इंटेल कंपनी का, ऐसा तो याद रखेंगे, ठीक है। आगे तो ये बस इतना ही करके एंड कर रहे हैं। ये इन्वेंट, इन्होंने इन्वेंट किया था into 86 series of micro processor. अब माइक्रो प्रोसेसर भी वो चिप्स जैसा होता है, आलू की चिप नहीं, अरे बेटा कंप्यूटर के अंदर जो चिप लगती है ना ग्रीन ग्रीन कलर की, वो वैसा। तो एक वो सीरीज होंगी इंटू 86 सीरीज, वो इन्होंने सबसे पहले बनाई थी, बोले अच्छा ओके। इसके फाउंडर का नाम है Robert Noyce, Gordon Murray, and ये इन दोनों ने काम किया था एंड्रू ग्रूव के लीडरशिप के अंदर। समझ पा रहे हो बात? हाँ, मतलब कि हम्म मतलब कि फाउंडर्स कौन कौन है, Robert Noyce, Gordon Murray and इन दोनों ने लीडरशिप, इनके लीडरशिप में काम किया था एंड्रू ग्रूव। तो हम तीनों का नाम भी लिख सकते हैं फाउंडर में, ठीक है ना। हमारे शायद लिस्ट में इन दोनों का ही लिखा है, ये भी लिख लेना। तो फाउंडर कौन है, Robert Noyce, Gordon Murray and Andrew Grove. Okay, Intel का फुल फॉर्म क्या है बोलते हैं, बोलते हैं इंटेल का फुल फॉर्म है यहाँ पे, इंटेल का फुल फॉर्म है बोलते हैं इंटीग्रेटेड इलेक्ट्रॉनिक्स, इंटेल, या इसको इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन भी बोलते हैं कुछ लोग। ओके सर, ओके। आगे इन्होंने कुछ कंपनीज को अक्वायर किया है, बस इसको मार्क करके रखेंगे, जैसे Mobileye, Nervana Systems, Safran Technology and Habana Labs. ये क्या है, ये कुछ कंपनीज है जिनको अक्वायर किया है इंटेल ने। एंड लास्ट पॉइंट, इंटेल ने अपना स्मार्टफोन मोडेम बिजनेस, अब मोडेम करके एक चीज होती है बेटा, जिसके वजह से जैसे आपके मोबाइल में जब मोडेम होता है ना, तो वो जो है वाईफाई को पकड़ सकता फिर। जैसे आप वाईफाई चालू करते तो उस कैसे ढूंढ पाता मोबाइल कि वाईफाई है कि नहीं आजू बाजू, वो मोडेम होना चाहिए उसके अंदर, समझ पा रहे हो? तो मोडेम कौन बनाता है, इंटेल। तो इंटेल ने क्या किया, उसका जो मोडेम बनाने का जो बिजनेस था ना, वो इंटेल ने बेच डाला एप्पल को। देखो, Intel sold the majority of its smartphone modem business to Apple one billion dollar में। अरे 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 2019 में। आप सोचो, इंटेल मल्टीपल चीजें बनाती है जिसमें सिर्फ मोडेम बनाने वाला काम इतने रुपए में बेच डाला इसको, एप्पल को। मतलब अब आप अब आप छोड़ ही दो, मतलब कितना टोटल क्या वैल्यू होंगी कंपनी की। अरे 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 अरे, ये समझ पा रहे हो क्या बोल रहा हूँ? हाँ, तो यहाँ पे निशान जो है अपना ज्ञान दे रहा है बेटा इलेक्ट्रॉनिक्स का, हमको आता नहीं भैया, हम कॉमर्स के स्टूडेंट हैं, ठीक है ना। आगे चलो अब ध्यान देंगे, ठीक है ना, बस इतना ही है आज का, खत्म, टाटा बाय बाय, आज का क्लास खत्म। अब कल हम खत्म कर देंगे, कल चार कंपनी बचेंगे, अच्छी कंपनी हो गई है, कल चार कंपनीज बचेंगी और कल इस चैप्टर को खत्म, टाटा बाय बाय बोलेंगे, ठीक है ना। ओके, आई होप कि आपको मजा आया होगा आज के हमारे क्लास में। और आप क्या कर सकते हैं, अपने सारे जूनियर्स को, है ना, जूनियर्स को बेटा बताना ही है, वरना आपको सच बोल रहा हूँ दनादन फटके पड़ने वाले हैं। सबको आपको बताना है कि हमारी बैच मंजिल बैच आ गई है। अगर देखो सच में आपको मेरा कंटेंट अच्छा लगता है, आपको हम ये एजुकेटर्स अच्छे लगते हैं, तो ज़रूर प्लीज़ शेयर करें अपने दोस्तों के साथ इस मंजिल बैच के बारे में। And MVSIR code use करें फॉर टेकिंग Unacademy subscriptions. अगर अभी नहीं तो आप जब ca इंटर में आएंगे तब आप MVSIR code use कर सकते हैं for all the subscription. So thank you so much. अपना ख्याल रखें, अपने पेरेंट्स का ख्याल रखें, क्योंकि हम हमारे पेरेंट्स के बिना कुछ भी नहीं है। Thank you so much and bye bye. मिलते हैं अब कल सुबह पहले प्लस क्लास में, देन कल तीन बजे, एंड कल सात बजे एक एमसीक्यू क्विज मैंने रखा है आप सबके लिए, सेवन पीएम कल एमसीक्यू क्विज होने वाला है एक बेटा, और वो होने वाला है Economics चैप्टर टू पे, ठीक है ना। तो कल एक एमसीक्यू क्विज होने वाला है Economics चैप्टर टू पे सात बजे, ठीक है। तो अगर आप फ्री होंगे कल सात बजे तो जरूर आइए, मजा आएगा, ठीक है। Thank you so much. Sir आप मुझे भूल गए क्या? नहीं बेटा, है ना, मैं तुम्हें भूल जाऊं ये हो नहीं सकता, और तुम मुझे भूल जाओ ये मैं होने नहीं दूंगा, ठीक है। Thank you so much, bye bye.